घृष्टम घृष्टम पुनरति पुनरपि पुनश्चंदनम चारुगंधम छिन्नम छिन्नम पुनरपि पुनः स्वादु चैव इक्षुकाण्डम दग्धम दग्धम पुनरपि पुनः कांचनम कांतवर्णम प्राणांतेपि प्रकृति विकृतिर्जायते नोत्तमानाम। नमस्कार सभी लोगों को, रंजना जी को प्रणाम खास करके। तो हम अतिशयोक्ति अलंकार की चर्चा कल शुरू किए थे। परिभाषा बताते बताते उसके चार भेद भी बता दिए, क्योंकि उस परिभाषा में ही चार भेद निहित हैं। तो एक तो ये था कि उपमान जो है उपमेय को निगल जाए, दूसरा ये कि <clears throat> जो प्रस्तुत है, जो उपमेय है, उसको दूसरे ढंग से कहा जाए, तीसरा ये कि यदि का शब्द का प्रयोग करके कल्पना की जाए, और चौथा यह है कि कारण और कार्य, जिसमें पूर्ववर्ती कारण होता है और परवर्ती कार्य होता है, उसके क्रम को बदल दिया जाए, यानी पहले कार्य ही बता दिया जाए, कारण बाद में बताया जाए। तो ये चार स्थितियों में अतिशयोक्ति अलंकार बनता है। तो उनका क्रमशः उदाहरण हम देखें। तो पहले भेद का उदाहरण बता रहे हैं। उपमानेन अंतर्निगीर्णस्य उपमेयस्य यद अध्यवसानम सैका। एका यानी पहला, वो पहली अतिशयोक्ति अलंकार, पहला अतिशयोक्ति अलंकार वहाँ होता है जहाँ उपमान जो है उपमेय को अपने अंदर निगल जाए और तब जाके कथन किया जाए, तब बताया जाए, इस तरह से इस रूप में बताया जाए, तो वह पहला भेद अतिशयोक्ति अलंकार का होता है। देखें कैसे, तो कह रहे हैं कमलम अनंभसी, बिना जल के कमल, बिना पानी में ही कमल बन जाए, हो जाए, उग जाए, और उस कमल में कमले च कुवलये, ठीक है, पहले पूरा श्लोक देख लें। कमलम अनंभसी कमले च कुवलये तानि कनकलतिकायाम सा च सुकुमार सुभगा इति उत्पात परंपरा केयम। कह रहे हैं कि भाई यह कौन सी उत्पात परंपरा है, अनर्थ परंपरा है, यह कौन सी है कि जिसमें बिना पानी के ही कमल हो जाए। चलो भाई हो गया। अब उस पर दो नील कमल हो जाए, उस कमल पर फिर दो नील कमल भी हो जाए, चलिए ये भी हो गया। अब वह वे तीनों, यानी एक तो कमल और उसके ऊपर दो नील कमल, ये तीनों मिलकर के सोने की <clears throat> शरीर पर स्वर्ण लता पर ये उग जाएँ, ये कैसे होगा? ठीक है। और वह स्वर्ण लता भी साच, सा स्वर्ण लता, लतिका कुछ सुकुमार है, सुकुमार हो और सुभग हो, सुगंध, सुंदर हो, सुकुमार हो और सुंदर हो, तो ये सब, ये अनर्थ की परंपरा कैसी है ये? अब देखिए तो इसमें क्या हुआ कि अनम्भसी कमलम, यानी अब एक तो शरीर है, मुख को उन्होंने कमल कहा। अब मुख को कमल कहा तो मुख तो नाम ही नहीं ले रहे हैं, सीधे सीधे कमल कह दिया। अब जब कमल कह रहे हैं तो कमल तो पानी में होता है, तो कह रहे हैं नहीं पानी नहीं है, बिना पानी के ही ये कमल है, ये एक। अब उसके ऊपर कह रहे हैं कि नहीं उस कमल के ऊपर नील कमल दो हो गए, ये तो संभव ही नहीं है। दो आँखों आँखों का नाम नहीं ले रहे हैं, निगिरण कर लिया, निकल गए उसको, और कुबलय कह दिया, कुबलय यानी नील कमल। और वे आँखें फिर हैं कहाँ? तो गोरे शरीर पर, गौर वर्ण का जो शरीर, हमारे वहाँ हमारे देश में जो गोरापन है उसको सफ़ेद आदमी को गोरा नहीं कहते हैं, सफ़ेद अच्छा नहीं माना जाता है। स्वर्ण यानी पीला जो शरीर होता है तो वह उसको अच्छा माना जाता है, उसी को गोरा हम कहते हैं। ठीक है, गौर वर्ण, तो गौर वर्ण का मतलब ये नहीं होगा सफ़ेद, सफ़ेद नहीं, वो पीला पीला होता है। तो स्वर्ण लतिका यानी जो शरीर है वो गोरा शरीर है, तो उस शरीर पर कमल और उस कमल पर दो नील कमल यानी दो आंखें, ठीक है। और वह भी सुकुमार हो। अब ये सोना अगर कह देंगे आप, स्वर्ण कनक लतिका, अब कनक लतिका भाई क, क, सोना तो कड़ा होता है ना, धातु है, तो कड़ा तो हो ही नहीं सकता, लेकिन ये तो ये तो सुकुमार है, यानी सोना जो कि कड़ा एक धातु है वो कहा, लेकिन वहाँ तो वास्तव में वो शरीर है, तो शरीर सुकुमार हो सकता है, लेकिन लोहा, अरे सोना कैसे सुकुमार होगा? तो सुकुमार भी है और उसमें सुंदरत्व, सुंदरता भी है, सुभगत्व भी है, यानी सुगंध भी है। तो ये बातें हैं। तो ये सब सारे अनर्थ की परंपरा कैसी है पूछ रहा है कवि, ठीक है ना। तो कवि जो पूछ रहा है तो ये बात बता दी उसने। अब अब आप देखिए कि उपमान जो है, न तो मुख का नाम लिया, न आँख का नाम लिया, न शरीर का नाम लिया, न सुकुमारता वगैरह तो कह ही दिया, जो कि सोना, अब नाम किसका लिया? तो पानी में कमल, वो नाम लिया, और फिर उस कमल पर दो नील कमल, वो नाम, ये सारे उपमान हैं, ये सभी उपमान हैं। कनक लतिका भी उपमान ही है। तो ये तीनों ने क्या किया कि शरीर के जो गुण धर्म है उसको निकल गए, मुख को निकल गया, आंखों को निकल गया, और शरीर को निकल गया। तो ये इस तरह से यह अतिशयोक्ति अलंकार है। तो उपमान जब उपमेय को निगल जाए, निगरण कर दे, अपने अंदर समा ले, और तब जो वर्णन किया जाए, तब जो निश्चय किया जाए, उसको अतिशयोक्ति अलंकार का पहला भेद माना जाता है। ठीक है? अब दूसरा आगे, अत्र मुखादि कमलादि रूपतया अध्यवसितम। यहाँ पर मुख आदि जो है, कमल आदि के रूप में निश्चित किए गए, अध्यवसितम का मतलब निश्चित किए गए, यानी वो मान लिया गया मतलब बताया गया, मनाया गया, निश्चय किया गया, ये है। ठीक है, लेकिन उसका नाम तो कहीं लिया नहीं। अब आप समझ लीजिए। दूसरा भेद है प्रस्तुत से यत अन्यत्वम, जो प्रस्तुत है वो किसी अन्य तरह का ही बना, बता दिया जाए, जो अनिर्वचनीय हो। अन्यत्वम का मतलब होता है जिसका वर्णन न किया जा सके वो दूसरे ढंग का हो। देखिए, अरे इसकी तो बात ही कुछ और है, ठीक है ना, लोग कहते हैं ना। उसी तरह से यच्च यच्च तदेव अन्यत्वेन अध्यवसीयते सा अपरा। दूसरी कौन सी है अतिशयोक्ति? तो कह रहे हैं कि जो उसी को दूसरे, यानी उपमेय को दूसरे के तरह बना दिए, मतलब कहा जाए, ऐसा कहा, निश्चित किया जाए। अध्यवसीयते का मतलब होता है निश्चित करना। तो दूसरे को अन्य की तरह निश्चित जब किया जाए तब जो अलंकार बनता है वह दूसरे प्रकार की अतिशयोक्ति होती है, दूसरे प्रकार का अतिशयोक्ति अलंकार होता है। देखिए, अर्णम लडहत्तणम अर्णावीय कावी वत्तण छाया सामा सामर्ण पावैणो रेह चियण होई। छाया देख लीजिए, अन्यत सौकुमार्यम अन्या एव सा अन्या एव च कापि वर्तन छाया श्यामा सामान्य प्रजापते रेखा एव च न भवति। कह रहे हैं कि अन्यत सौकुमार्यम, यह सुकुमारता तो एक विलक्षण है, कुछ और ही प्रकार की है, बोलते हैं ना हम लोग, ये तो इसकी तो बात ही कुछ और है इस तरह से। तो यह यह जो सौकुमार्य है, इसका सुकुमारता जो है वह अन्य प्रकार की ही है, यानी उसका वर्णन नहीं किया जा सकता, ये भाव है वहाँ, व्यंग्यार्थ वहाँ ये निकलता है। और उसकी शरीर की कांति भी, वर्तन का मतलब व्यवहार जिसके द्वारा किया जाए, तो शरीर ही व्यवहार का साधन होता है, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, ठीक है ना। तो वह वर्तन छाया भी कुछ और ही है, विलक्षण है, अनिर्वचनीय है। श्यामा जो है सामान्य प्रजापति है, सामान्य प्रजापति का की बनाई हुई यह जो श्यामा है, श्यामा का मतलब होता है षोडश वर्षीया लड़की, युवती, ठीक है। कह रहे हैं कि उस उसका सौंदर्य ही कुछ और है, शरीर की कांति ही कुछ और है। उस श्यामा साधारण प्रजापति, यानी साधारण प्रजापति की साधारण रचना नहीं हो सकती, यानी प्रजापति की वह साधारण रचना च रेखा एव न भवती, वो साधारण रचना नहीं हो सकती है। यानी सामान्य तौर पर ब्रह्मा जिन चीज़ों की रचना करते हैं वह रचना उस प्रकार की यह रचना श्यामा नहीं है, ये है कुछ और विलक्षण ढंग की है। कहते हैं ना कि शरीर की कांति भी कुछ अलौकिक है। उष्ण काल में शीत देने देह वाली और शीतकाल में उष्ण शरीर वाली षोडश वर्षीय नायिका श्यामा साधारण ब्रह्मा की रचना नहीं हो सकती है। यानी यह विशेष प्रकार से, ये विशेष प्रकार की रचना है, ये बताना है। तो ये कुछ और ही है का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर भी अतिशयोक्ति अलंकार है। भाई जब आदमी शरीरधारी हो जाता है, फिर चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, तो उसकी एक विशेषता निश्चित तो हो ही जाती है। अब उसको अनिर्वचनीय कहना अलंकार में तो ठीक है, स्वाभाविक है, अलंकार में तो आप कह सकते हैं, लेकिन आ, हर चीज़ की विशेषता, हर चीज़ का वर्णन संभव है, लेकिन अतिशयोक्ति अलंकार में कहना है तो भाई ये तो बात ही कुछ और है, ये कह करके हम लोग बात चलाते हैं। यानी उस उसकी अलौकिकता और उत्कृष्टता की अतिशयता को सिद्ध करने का यह एक माध्यम है, साधन है, ठीक है। और अतिशयोक्ति अलंकार इसीलिए होता है, ठीक है। तो ये दूसरा हो गया। अब तीसरा देखिए, यदि अर्थस्य यदि शब्देन चेत शब्देन वा, या तो चेत शब्द का प्रयोग कीजिए या यदि शब्द का प्रयोग कीजिए, और इसके बाद कुछ कल्पना कर लीजिए उपमेय पर। उपमेय पर किसी उपमान की कल्पना आप करें और उसमें यदि शब्द का प्रयोग करें या चेत शब्द का प्रयोग करें तो वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार का तीसरा भेद बनता है, ठीक है। यदि या चेत के द्वारा कथन, कल्पना करना। देखिए सात तृतीया का वो तीसरा भेद है, तृतीया, तृतीया अतिशयोक्ति। कल बात हुई थी ना कि भाई अतिशयोक्ति अकेले कहें तो स्त्रीलिंग और अतिशयोक्ति अलंकार कहें तो पुल्लिंग हो जाएगा। तो राकायाम अकलंकम चेत अमृतांशोर भवेद वपुः तस्या मुखम तदा साम्य परंपरा साम्य पराभवम अवाप्नुयात। अब कल्पना कर रहे हैं कि मान लीजिए कि पूर्णिमा की रात है, पूर्ण पूर्णिमा की रात है, उसमें चंद अमृतांशो हो यानी चंद्रमा, चंद्रमा का जो शरीर है वह कलंक रहित हो जाए। कल्पना कीजिए, मान लीजिए कि यदि चेत चेत आया ना, यदि चंद्रमा का शरीर कलंक रहित हो जाए पूर्णिमा की रात के दिन, तब जाकर के उस समय तस्याह मुखम साम्य पराभवम आपनुयात, तभी उसका जो मुख है, उस नायिका का जो मुख है, वह साम्य के समानता के पराभव को पाएगा। बाकी इस समय तो बिल्कुल नहीं। यानी एक पूर्णिमा की रात हो, उसमें जो चंद्र हुआ है वो, उस पर कोई कलंक ना हो। अब ये तो यही हुआ ना, न नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी, वो कोई कलंक रहित हो ही नहीं सकता है। तो कह रहे हैं कि अगर ऐसा हो तब जा कर के इस नायिका के मुख को वह चंद्रमा हरा पाएगा, नहीं तो नहीं हरा पाएगा। ठीक है, ये कहना है। इस नायिका का मुख जो है चंद्रमा से तभी हारेगा जब पूर्णिमा की रात को वह चंद्रमा कलंक रहित हो जाए। अब ये तो संभव ही नहीं है ना। तो इस तरह से यदि के द्वारा जो कल्पना करके कथन किया जाता है वह अतिशयोक्ति अलंकार का तीसरा भेद, ठीक है, बनता है। चौथा उदाहरण देखें हम लोग। कारणस्य शीघ्रकारितां वक्तुम कार्यस्य पूर्वम मुक्तौ चतुर्थी। देखिए, कार्य और कारण में बिल्कुल अंतर ना हो, अतिशीघ्र हो जाए कारण के बाद तुरंत ही, उस अतिशीघ्रता को बताने के लिए कार्य को पहले बता दिया, क्रम उल्टा करके कार्य पहले बता दिया जाए, कारण बाद में बता, बताया जाए। ठीक है, तो कल आया था ना कि हनुमान की पूंछ में लगन न पाई, भाई आग, पूंछ में आग नहीं लगेगी तो लंका जलेगी कैसे? तो यानी पहले तो पूंछ में आग लगी बाद में, लेकिन दोनों में इतना इतनी शीघ्रता है कि जो है उल्टा कर दिया गया कि अभी तो आंख पूंछ में आग लगी ही नहीं थी और सारी लंका जल गई, यानी बहुत तेजी के साथ ये काम हुआ था। उसी को यहाँ पर कह रहे हैं। देखिए, हृदयम अधिष्ठितम आदौ मालत्याः कुसुम चापवाणेन चर्मम रमणी वल्लभ लोचन विषयम त्वया भजता। ठीक है, कह रहे हैं कि मालत्याह यानी मालती के आदौ पहले कुसुम चाप बाणेन हृदयम अधिष्ठितम, ठीक है, कुसुम चाप यानी कामदेव, कामदेव के बाण के द्वारा पहले तुम मालती के हृदय में अधिष्ठित हो गया, यानी <clears throat> कामदेव का जो बाण है वह मालती के हृदय में पहले अधिष्ठित हो गया, पहले आ गया, लग गया। चर्मम और बाद में लोचन विषयम त्वया भजता। आ, आप जो है उसके उसको बाद में देखें। ठीक है? यानी हे हे रमणी रमणी वल्लभ हे रमणियों के वल्लभ प्रिय आप तो उसको बाद में देखे। कामदेव का बाण पहले उसको लग गया। अब ये तो बात गलत है ना। जब पहले वो आपको देखी उसके बाद देखने के बाद उसके मन में आपके प्रति प्रेम जगा यानी कामदेव का बाण लगा यानी कामासक्त हुई ये बात है। तो यहाँ ठीक उल्टा कर दिया गया। कहा गया भाई उसको कामदेव का बाण पहले लग गया आपने उसको बाद में देखा। ये है। तो ये तो हो ही नहीं सकता है ना क्योंकि आपको देखने के बाद ही वो कामासक्त हुई यानी कामदेव का बाण उसको लगा। ये बात है। लेकिन ये इसमें इतनी शीघ्रता है इतनी अतिशीघ्रता है कि जो है उलट दिया गया कार्य को पहले बता दिया गया कारण बाद में बताया गया। क्योंकि देखना तो पहले होता है ना पहले वो देखेगी रमणी वल्लभ को बाद में उसके मन में काम भावना जगेगी और आसक्ति जगेगी या प्रेम जगेगा ये बात है। तब उसी स्थिति को हम काम बाण लगना कहेंगे। तो ये बात है। तो इस तरह से जो है ये चारों भेद अतिशयोक्ति के हो गए। अब हम चलें आगे। अगला अगला अलंकार बनता है प्रतिवस्तुपमा। ठीक है, प्रतिवस्तुपमा। अब प्रतिवस्तुपमा को जो है एक साधारण धर्म हो और एक साधारण धर्म हो, लेकिन उसको दो वाक्यों के द्वारा कहा जाए, साधारण धर्म एक ही हो, उसके लिए दो, एक उपमेय हो और दूसरा उपमान हो, उसके द्वारा कहा, कहा जाए, लेकिन साधारण धर्म दोनों में एक ही होगा, तो ऐसी स्थिति में प्रतिवस्तुपमा अलंकार बनता है। अब ये ये तो मोटा मोटी परिभाषा हमने बताई, मूल पाठ देखते हैं। प्रतिवस्तुपमा तु सा सामान्यस्य द्विरेकस्य यत्र वाक्य द्वये स्थिति। ठीक है, सा ए, ए सामान्य से एक से, यानी एक सामान्य का, सामान्य मतलब साधारण धर्म, साधारण धर्म एक हो लेकिन उसी को दो वाक्यों में, वाक्य द्वय स्थिति ही, उस साधारण धर्म की दो वाक्यों में स्थिति जहां बताई जाए, ठीक है, लेकिन कथन तो दो बार करना पड़ेगा, द्विही दो बार करना करना है कथन, तो तब तब वहां प्रतिवस्तुपमा अलंकार बनता है। ठीक है, साधारणो धर्म, जो साधारण धर्म है वो उपमेय वाक्य उपमान वाक्य च कथित पदस्य, यानी साधारण धर्म उपमेय वाक्य में और उपमान वाक्य में कथन किया जाए, ऐसे पदस्य दुष्टतया अभिहितत्वात् शब्द भेदेन यद उपादीयते। अच्छा हाँ इसमें एक और बात होती है कि आपको शब्द का भेद कर देना पड़ेगा, क्योंकि नहीं तो फिर तो दोष आ जाएगा ना, दुष्टतया है। मान लीजिए कि उपमेय वाक्य में भी उसी साधारण धर्म का प्रयोग करें और उपमान वाक्य में भी उसी साधारण का प्रयोग करें तो तो वो दोष आ जाएगा, पुनरुक्तवत आभास जैसा। तो वो दोष न हो इसके लिए वो वो जो है दुष्टतया अभितत्वात् शब्द भेदे न यद उपादीयते, शब्द का भेद करके कथन कीजिए, उसी शब्द से कथन नहीं करना है। धर्म भले साधारण एक ही हो, साधारण धर्म एक ही हो भले, लेकिन दूसरे अन्य शब्द से, यानी अन्य शब्द से उसका आप कथन करते हैं और दो वाक्य बनाते हैं, साधारण धर्म एक ही होता है, तो ऐसी स्थिति में वस्तुनः वाक्यार्थस्य, यानी वाक्यार्थ रूप वस्तु के सामने उपमानत्वात्, उपमान होने के कारण जो है प्रतिवस्तु पर, यानी एक वस्तु के सामने दूसरी एक वस्तु रख दी जाती है। साधारण धर्म एक ही होता है, दो वाक्य बनाते हैं, एक उपमेय होता है और दूसरा उपमान होता है। तो वह जो है एक वस्तु के सामने दूसरी वस्तु से के कारण, एक वस्तु के सामने दूसरी वस्तु जब रखते हैं तब वो जो है प्रतिवस्तु कहा जाता है और प्रतिवस्तु उपमा तभी बनती है, ठीक है। यानी यहाँ पर प्रतिवस्तु उपमा अलंकार का ये मतलब है, साधारण धर्म एक ही होना चाहिए, ठीक है। दूसरे, हाँ, साधारण धर्म एक ही होना चाहिए, लेकिन अन्य भिन्न शब्द से उसका कथन किया गया होना चाहिए, ये बात है, ठीक है। और उपमेय दो वाक्य बनाएं और उस दो वाक्य से आप कथन करें। देखिए, हम लोग <clears throat> व्यवहार में, हमारे वहाँ तो खूब होता है, आप लोग भी जानते होंगे, सोने की कुदाल, कभी कभी प्रसंग आता है ना, तो कोई आदमी बहुत बड़ा हो जाए या वो हो जाए तो उसके लिए कहा जाता है, अरे भाई छोड़ो अब इनसे तुम ये काम करवा रहे हो, सोने की कुदाल भला मिट्टी खोदने के लिए होती है क्या, ऐसा लोग कहते हैं। यानी सोने की कुदाल मिट्टी, अब देखिए काम तो उससे करवाना है जो वह काम करने के योग्य ना हो या उससे बड़े निम्न स्तर का कार्य हो, उस कार्य को अगर आप उसको उसको करने के लिए कहें तो ऐसी स्थिति में लोग ये ऐसा बोल दिया करते हैं कि सोने की कुदाल मिट्टी खोदने के लिए नहीं होती है। यानी ये ये कहा जाता है कि भाई जो चीज़ बहुत उत, उत, उत्कृष्ट हो गई हो, पहले भले ना हो लेकिन इस समय अगर हो गई हो तो उससे उसके उससे लेवल से नीचे वाला काम नहीं लिया जा सकता है। ये है देवी भावम गमिता परिवार पदम कथम भजतु एषा न खलु परिभोग योग्यम दैवत रूपांकितम रत्नम।
ठीक है, हम लोग सोना चांदी रत्न आदि हाथ में भी पहनते हैं, गले में पहनते हैं, बहुत पहनते हैं, लेकिन जिस रत्न को आपने मूर्ति, जिस रत्न में आपने मूर्ति की स्थापना कर दी हो, देवी देवता आदि का, उस रत्न को आप हाथ में बैठ करके पहन करके नहीं चलेंगे, फिर उसकी पूजा करेंगे। ये बात है। रत्न तो रत्न है। उसी तरह से कह रहे हैं कि देवी भावम गमिता, यानी पटरानी के पद पर स्थापित की गई यह रानी, यह महारानी, अब <clears throat> साधारण गृहिणी की तरह व्यवहार नहीं कर सकती हैं, नहीं करेंगी। कथम भजतु ऐसा, कैसे ये, ये परिवार पदम, यानी एक गृहिणी की तरह, पत्नी की तरह खाना वाना बनाने में लग जाएं, ऐसा कैसे भाई? पटरानी है तो पटरानी के अनुसार उनकी नौकरानी होगी जो खाना बनाएगी, अब ये खाना नहीं बनाएगी, ये बात है। देवी भावम गमिता, यानी देवी भाव को प्राप्त, देवी भाव मतलब पटरानी का, देवी का मतलब पटरानी होता है, तो पटरानी भाव को यानी पटरानी के पद पर स्थित जो महिला होती हैं उनको वे परिवार पद को यानी पत्नी के समान, साधारण पत्नी, पत्नी के समान या गृहिणी के समान भोजन कैसे बना सकती हैं या कोई भी कार्य कैसे कर सकती हैं, नहीं करेंगी। ठीक वैसे ही जैसे न खलु परिवार भोग्यम, परिवार भोग्य योग्यम स न खलु परिभोग योग्यम दैवत रूपांकितम, ठीक है, जो दैवत यानी जिसमें देवता का आधान कर दिया गया हो वह रत्न परिभोग के योग्य नहीं होता है। अब इसमें साधारण धर्म क्या है? अनौचित्य, अनुचित, ठीक है, अनुचित व्यवहार। तो ये जो साधारण धर्म, आप देखिए साधारण धर्म जो है दोनों में है। जो पटरानी हो गई अब उसके लिए यह अयोग्य अनुचित व्यवहार है कि वह खाना जाकर बनाए या गृहिणी की तरह कार्य करे। उसी तरह से जैसे <clears throat> उपमा हो गई ना, उसी तरह से जैसे देव से अधिष्ठित रत्न को परिभोग नहीं किया जा सकता है, हाथ में गले में पहना नहीं जा सकता है, वह अनुचित है। तो इस तरह से आप देख लीजिए प्रतिवस्तुपमा का ये मतलब साधारण धर्म दोनों में एक है, वह है अनुचित व्यवहार, अनुचित प्रयोग या अनुचित कार्य, ठीक है। अब दूसरा है, ठीक है, यदि दहति अनलो अत्र किमद्भुतम यदि च गौरवम अदृशु किम ततः लवणम अम्बु सदैव महोदधेः प्रकृतिरेव सताम अविषादिता। अब देखिए ये माला जो है प्रतिवस्तु, माला रूप प्रतिवस्तुपमा है। यदि दहति अनलो अत्र, मान लीजिए कि आग किसी को जला दे तो कौन सी बड़ी बात हो गई, जलाती ही है ना, तो आग का तो काम ही है जलाना। किम अद्भुतम यदि गौरवम अदृशु, ठीक है, हाँ यदि गौरव अदृश्य किम तथा, भाई पहाड़ भारी हो तो कौन सी बड़ी बात हो हो गई ना, तो पहाड़ तो भारी ही होते हैं। यदि अनलो दहति अत्र किम अद्भुतम, इसमें आश्चर्य क्या है कि अग्नि किसी को जलाए जलाए। और इसमें भी कौन सी आश्चर्य की बात है यदि पहाड़ में भारीपन हो, भारी हो। अच्छा अच्छा होगा, सीता झाड़ू हमने कहा था, मुझे मालूम नहीं है, याद नहीं है हमको, प्रसंग याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो <clears throat> यदि दहत, हाँ, तो अगर पहाड़ भारी हो तो कौन सी बड़ी बात हो गई, वो तो होता ही है ना, पहाड़ तो भारी ही होगा। लवणम अम्बु सदैव महोदय, भाई महा जो महासमुद्र है उसका पानी हमेशा लवण खारा ही होता है, नमकीन नहीं होता है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, तो होता ही है। प्रकृति रेव सताम अविषादिता, उसी प्रकार से सज्जन लोगों का स्वभाव ही होता है दुखी नहीं रहना, ठीक है, दुखी नहीं रहना स्वभाव होता है सज्जन लोगों का, तो इसमें भी कौन सी बड़ी बात हो गई, ठीक है ना। अब इसमें देखिए, यानी कौन सी बड़ी बात हो गई, सब सब जगह आ रहा है, है साधारण धर्म यही है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें उपमान के रूप में बहुत सारी चीज़ें आ गई। तो यहाँ उपमेय के रूप में प्रकृति रेव सताम अविषादिता, अविषादिता यही है, लेकिन उपमान के रूप में बहुत सारे एक दो तीन आ गए, ठीक है ना। इसलिए माला रूपक, माला रूप प्रतिवस्तु उपमा अलंकार ये बनता है, ठीक है। बात सही है कि भाई अग्नि जलाए तो कौन सी बात तो होता ही है। उसी तरह से सज्जन अगर, उसी तरह से सज्जन अगर तटस्थ है, दुखी नहीं है, दुख होने पर भी दुखी नहीं है, तो कौन सी बड़ी बात हो गई, होना ही चाहिए उसको, तो होता ही है, तभी तो वो सज्जन कहलाता है। सभी सज्जनता की भाषा यही है, यह उसका मौलिक स्वभाव है, ठीक है। उसी तरह से भारी हो, अगर पहाड़ है तो होगा, तो सज्जन, सज्जन होगा, उस सुख दुख नहीं होता है। उसी तरह से महोदधि है, समुद्र है, उसका पानी खारा होगा तो होगा, होता ही है, उसमें कौन सी बड़ी बात है, ये बात है। उसी तरह से उतना ही साधारण गुण धर्म इस सज्जन का भी होता है जो कभी दुखी नहीं होता है। इत्यादि का माला प्रतिवस्तुपमा द्रष्टव्या, इन सब में आप माला प्रतिवस्तुपमा देख सकते हैं, समझ सकते हैं। एवं एकम <clears throat> एवं अन्यत्र अपि अनुसर्तव्यम, इसी प्रकार से अन्य भी उदाहरण आपको देख लेना चाहिए। अब हम आगे नहीं बढ़े, आचार्य कह रहे हैं कि हम आगे इसमें दिशा में नहीं बढ़ रहे हैं, बात अब ये प्रतिवस्तुपमा की यहीं पर खत्म होती है। और भी उदाहरण आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं, खुद बना करके, स्वयं बना करके।
अब चलते हैं दृष्टांत, ठीक है। अब दृष्टांत में और प्रतिवस्तुपमा में काफी समानता है, ठीक है, प्रतिवस्तुपमा में काफी समानता है। तो लेकिन जब हम वो देख लेंगे, पहले उसका पर, वो, वो परिभाषा देख लें दृष्टांत अलंकार की। अरे दृष्टांत पुनरेतेषां सर्वेषां प्रतिबिंबनम। दृष्टांत अलंकार वहां होता है जहां इन सभी का, उपमानों का और उपमेयों का और साधारण धर्मों का प्रतिबिंबन हो, ठीक है। प्रतिबिंबन जहां पर हो वहां पर जो है दृष्टांत अलंकार बनता है, ठीक है। अब प्रतिवस्तुपमा में जो बात बनती है वहां आपने देखा कि वहां साधारण धर्म एक ही है, दो वाक्यों से और दो शब्दों से उसका कथन किया जाता है, उसको ध्यान में रखिएगा। दृष्टांत अलंकार में क्या होता है कि द्वयोः द्वि उपादानम, आप दो बार कथन करते हैं और दो साधारण धर्म का कथन करते हैं, ठीक है, लेकिन बिंबात्मक होता है, वो एक रूप होते हैं, ठीक है, एक रूप मतलब एक ही नहीं होते हैं, वो अलग-अलग होते हैं, वो बिंबात्मक होते हैं, इसलिए वह प्रतिबिंब, बिंब प्रतिबिंबी भाव रूप वहाँ संबंध होता है दृष्टांत अलंकार में, ठीक है ना। वहाँ साधारण धर्म एक ही नहीं रहता है, वो अलग-अलग होते हैं। प्रतिवस्तुपमा में क्या होता है, साधारण धर्म एक ही होता है, ठीक है। तो इसलिए ये, ये दोनों में अंतर है, ध्यान रखेंगे। तो ये, ये दृष्टांत अलंकार वही है। तो अब देखिए दृष्टांत अलंकार का उदाहरण, एतेषां साधारण धर्मादि नाम आया ना, इन साधारण धर्म आदि का दृष्टो अंतो, यानी जहां दृष्टि दिखाई देता है, अंत यानी निश्चय, निश्चय जहां आप जानते हैं ना, निश्चय के बहुत सारे अर्थ होते हैं। निश्चय का मतलब होता, अरे अंत का बहुत सारे अंत होता, अर्थ होता है। अंत का मतलब होता है वाला, ठीक है ना, अंत का अर्थ होता है वाला, और, और क्या क्या अर्थ होता है मैं बता दूं आपको। हाँ, अंत का मतलब है वा, वा, वाला भी अंत होता है, और अंत तो होता ही है, लास्ट होता ही है, अंतिम, ये सारे अर्थ होते हैं। तो ये जो है दृष्टो अंतो, यानी दृष्टांत का मतलब होता है कि जिसका निश्चय देखा जाए। तो यहाँ अंत का मतलब होता है निश्चय, जिसका निश्चय दिखाई पड़े वह दृष्टांत होता है, ठीक है। अब देखिए, त्वयि दृष्टेव तस्या निर्वाति मनो मनोभव ज्वलितम आलोके ही हिमांशोर विकसति कुसुमम कुमुदवत्याः। देखिए, तुमको देखते ही, त्वयि दृष्टेव, तुमको देखते ही तस्याह यानी उसका काम से जलता हुआ मन शांत हो जाता है, निर्वाती। काम से जलता हुआ मन जो है शांत हो जाता है। सीता झाड़ू लगा रही थी, कल किसी उदाहरण में सीता झाड़ू लगा रही थी, हमको याद नहीं है रंजना जी, आपकी बात हमको दिखाई पड़ रही है, लेकिन हमको खैर कोई बात नहीं, हो भी सकता है, तो प्रसंगानुसार होता है। जब वो जंगल में गई होंगी तो हो सकता है, मैं अनुमान से कह रहा हूँ, मुझे प्रसंग याद नहीं है। तो उसका जो है तुम तुम्हें देखते ही उसका काम से संतप्त मन शांत हो जाता है, निर्वाती यानी बुझ जाता है, जो जल रहा होता है वो बुझ जाता है। क्योंकि ही आया ना, ही आया मतलब क्योंकि, ये ध्यान में रखिए, प्रतिवस्तुपमा में ही का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। खलु वगैरह हो या हो, हो या न हो, खलु वगैरह का प्रयोग हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन दृष्टांत में ही का प्रयोग जरूर होगा, ध्यान रखिए। तो आलोके ही हिमांशो हो, यानी चंद्रमा के दिखाई पड़ने पर, यानी चंद्रमा के प्रकाश में ही, प्रकाश के विकसित होने पर ही कुमुदवत्या कुसुमम विकसति, कुमुदवती का कुसुम फूल विकसित हो जाता है। कुमुदवत्या, कुमुदवती, कुमुद फूल, कुमुदवती यानी जो लता होती है वह उसका फूल विकसित हो जाएगा, कुमुद का फूल जो है विकसित हो जाता है। तो यहाँ पर वहाँ निर्वाती है और यहाँ पर विकसती है। साधारण धर्म भिन्न भिन्न हो गया, देख लीजिए। वहाँ क्या है, निर्वाती है यानी शांत हो जाना, और यहाँ क्या है, विकसती, खिल जाना। तो यहाँ पर देखिए दृष्टांत ये है कि ये जो है बिंब प्रतिबिंबन भाव है यहाँ। वहाँ तो क्या है कि वस्तु के सामने दूसरी वस्तु, साधारण धर्म एक ही, यहाँ पर साधारण धर्म भी अलग अलग है। साधारण धर्म देख लिया आपने, वहाँ बुझने का कार्य हो रहा है वो साधारण धर्म है, और यहाँ पर विकसित होने का कार्य हो रहा है, तो ये अलग अलग होते हैं, इसलिए यहाँ पर दृष्टांत अलंकार बनता है, ठीक है। एष साधर्म्येण वैद, अच्छा यहाँ तो साधा साधर्म्य समानता वाला है, कहीं कहीं विधर्मता भी होती है, यानी उल्टा प्रयोग भी होता है, ठीक है। अब देखिए आगे, तवाहवे साहस कर्म शर्मणः करम कृपाणांतिकम आनीनिशतः भटाः परेशां विशरारुतामगुः दधति अवाते स्थिरताम ही पांसवः।
देखिए, आया नहीं, फिर से ही इसमें आ गया। अब देखिए, कह रहे हैं कि हे राजन, साहस कर्म शर्मण, यानी साहसिक कार्य करने में ही आनंदित होने वाले आपके तव, यानी आपके आहवे, यानी युद्ध भूमि में, युद्ध के समय कृपाणांतिकम करम, यानी हाथ में तलवार लेने पर आनी निषेधा यानी लेने की इच्छा करने वाले, यानी जब आप युद्ध के लिए हाथ में तलवार लेने की इच्छा करते हैं, तभी आपके जो है आ, आ, तभी क्या होता है, परेशान भटाहा, शत्रुओं के जो भट्ट होते हैं, योद्धा होते हैं, वे विशरारुता मघु बिखर जाते हैं, बिखर बिखर गए, वैसे बिखर गए, तितर बितर हो गए। विशरारुताम अगुह, अगात, हाँ अगु है ना, हाँ, यानी वो तितर बितर हो गए, परोक्ष परोक्ष भूतकाल का प्रयोग है। अब आगे देखिए तो विशरारुताम अगुह यानी तितर बितर हो गए, इसको ध्यान रखिए। फिर आगे दूसरा वाक्य कहते हैं, ही दधति अवाते स्थिरताम ही पांसवः, कह रहे कि धूल के जो कण होते हैं वे धूल के कण स्थिरता को उस समय प्राप्त करते हैं जब पवन न हो, पवन न हो तभी धूल मिट्टी स्थिर रह सकते हैं, अदरवाइज स्थिर नहीं रहते, उनको भागना ही पड़ता है। तो साधारण धर्म क्या है, यहाँ पर क्या हुआ, स्थिरताम दधति, स्थिर होते हैं। और वहां पर साधारण धर्म क्या था, विशरारुताम, तितर बितर हो गए, तो उल्टा हो गया ना, इसलिए वैधर्म हो, विधर्मता हो गई वहां। वैधर्म यानी उल्टा, विपरीत। सा, यह साधारण धर्म से दृष्टांत का उदाहरण है और वैधर्म से दृष्टांतालंकार का उदाहरण इस प्रकार है। देखिए हे राजन, अब इसमें धूल तथा शत्रु सैनिकों का और पलायन एवं अस्थिरता का बिंब प्रतिबिंब भाव है। पांसवः अवाते स्थिरताम दधाति, इसका वाते स्थिरताम न दधा दधति, दधाति नहीं हो दधति, एक वचन नहीं है बहुवचन है, दधाति दत्ता दधति, यानी पवन होने पर स्थिर नहीं होंगे, पवन नहीं होने पर स्थिर होंगे। इस रूप में पर्यवसान होने से यह वैधर्म्य से दृष्टांत अलंकार बनता है।
ठीक है? तो दधा, दधति अवाते स्थिरताम ही पांसव। ये उसका मतलब है, यानी विधर्मता से। एक बार मैंने पवन होगा तो स्थिर नहीं होगा, पवन नहीं होगा तो स्थिर होगा, इस तरह से। तो इस तरह से ये दृष्टांत अलंकार के ये दो उदाहरण, एक तो साधर्म्य के द्वारा और दूसरा वैधर्म्य के द्वारा ये दो उदाहरण दिए गए। दृष्टांत अलंकार स्पष्ट है, प्रति प्रतिवस्तुपमा से भी यह भिन्न है। यहाँ पर ही का प्रयोग करके कारण बताने की चेष्टा की जाती है, क्योंकि आप इस तरह से जान लीजिए। अब उसमें क्या होगा, ये साधारण धर्म भिन्न हो जाता है, प्रतिवस्तुपमा में साधारण धर्म भिन्न नहीं होता है। ठीक है, अब आगे चलते हैं दीपक अलंकार की तरफ। ठीक है, दीपक अलंकार। स्वकृत वृत्तिस्तु धर्मस्य प्रकृता प्रकृतात्मनाम सैव क्रियासु बह्वीषु कारकस्य इति दीपकम। ठीक है, प्रकृत अप्रकृतात्मनाम यानी प्रकृत यानी उपमेय और अप्रकृत प्रकृत यानी उपमान, इन दोनों के क्रिया रूप धर्मों का एक बार ही वृत्ति की जाए यानी ग्रहण किया जाए, अर्थात जहां एक ही क्रियादि धर्म का, क्रियादि रूप धर्म का अनेक कारकों के साथ प्रयोग किया जाए, ग्रहण हो या उसका उस तरह से प्रयोग किया जाए काव्य में, तो और या, कई बार क्या होता है कि कई बहुत सारी क्रियाओं का एक कारक के साथ, एक क्रिया अनेक कारकों के साथ और अनेक क्रिया एक कारक के साथ, इस तरह से इसके दो भेद बनेंगे, दीपक अलंकार तब बनता है। ठीक है, देख लीजिए, प्राकरणिक अप्राकरणिका नाम यानी प्राकरणिक यानी उपमेय और अप्राकरणिक यानी उपमान, इन दोनों का <clears throat> अर्थात उपमानोपमेय नाम, उपमान और उपमेय का क्या जो धर्म है वह क्रियादि ही, क्रिया आदि जो धर्म है वह एक वारम एव, एक ही बार यद उपादीयते ग्रहण किया जाता है, तत् एकस्थस्य एव समस्त वाक्य दीपनाथ दीपकम। एक ही जगह पर रहा हुआ समस्त वाक्यों का, जैसे दीवाल है मान लीजिए, तो दीवाल पर दिया रख दीजिए तो वह दिए का, दिया का जो प्रकाश है उस तरफ भी हो जाएगा और इस तरफ भी जाएगा। यानी एक जगह रहा हुआ दीपक अगर दीवार के दोनों तरफ प्रकाशित करता है तो वो जो स्थिति बनती है वही स्थिति यहाँ पर भी बनती है। एक क्रिया का प्रयोग कर दीजिए, उसको अनेक कारकों के साथ जोड़ दीजिए, ठीक है, और एक कारक का प्रयोग कीजिए, उसके साथ अनेक क्रियाओं को जोड़ दीजिए। तो इस तरह से दो क्रिया दीपक और कारक दीपक, दो उदाहरण इसके बनते हैं और वह दीपक अलंकार कहलाता है। ठीक है? जब हम उदाहरण देखेंगे तो हमें पता चल जाएगा। कृपणानाम धनम नागानाम फणमणि केसरा सिंहानाम कुल बालिकानाम स्तराः कुतः स्पृश्यन्ते अमृतानाम। ठीक है? तो अब देखिए, क्रियापद एक है, कुतः स्पृश्यन्ते। ठीक है ना? भाई कैसे स्पर्श किया जा सकता है? कैसे छुआ जा सकता है? अमृतानाम। ठीक है ना? बिना मरे हुए। आ, आप समझिए कि मर ही जाना है अगर आप किसी कृपण का धन बिना मरे किसी कंजूस का धन आप नहीं छू सकते। ये बात है। छूना ये जान लीजिए स्पृश्यन्ते का मतलब है होता है छूना स्पर्श करना। कृपणा नाम धनम यानी कंजूसों का धन नागा नाम फणमणि सांपों का फणमणि मणि सिंहों का जो केसर होता है वो और कुल बालिका नाम कुलीन बालिकाओं के स्तन। ये बिना मरे कैसे छुआ जा सकता है? यानी मरने के बाद ही छू सकते हैं, क्योंकि सिंह को जैसे आप छूने जाएँगे, उसके पहले वो आपको मार डालेगा। धन छूने नहीं देगा कंजूस, चाहे आप कुछ भी कर लें, वो आपको मार सकता है। सांप जो है आपको छूने नहीं देगा, उसके पहले डस देगा, आप मर जाएँगे, खत्म कर देंगे, हो जाएँगे। और कुलीन बालिकाओं के भी संरक्षक बहुत होते हैं, आप छूने वहाँ तक पहले तो बात है, वहाँ तक उनके पास तक पहुँचे ही नहीं सकते हैं। तो इस तरह से तो स्पृश्यन्ते क्रियारूप दीपक अलंकार यहाँ बनता है, ठीक है। अब आगे है <clears throat> दूसरा कारक रूप। तो देखिए, स्विद्यति कुणति वेल्लति विचलति निमिषति विलोकयति तिर्यग अंतर्नंदति चुंबितम चुंबितुमिच्छति नव परिणया वधूः शयने। नव विवाहिता नवोढ़ा वधू शयन पर शैया पर जो है क्या क्या कार्य करे, देखिए एक, एक साथ है आठ क्रिया हैं लगभग। तो स्विद्यति यानी उसको पसीना हो रहा है, कूणति कुछ बोल रही है, ठीक है, संकुचित हो रही है, फिर वेल्लति हिल हिल डुल रही है, ठीक है, सिकुड़ जाती है, मुंह फेर लेती है, कर वेल्लति, विचलती विचलित हो जाती है, निमिषति आंखें बंद कर लेती है, विलोकयति, फिर तिरछा देखती है, तिर्यक विलोकयति, तिरछा देखती है। अंतर, फिर अंदर ही अंदर खुश रहती, खुश होती है। चुम्बन इच्छा, चुंबा चुंबन करने की इच्छा करती है। ये सारे काम शयन में नववधु, नवोढ़ा वधु करती है। अब देखिए, एक कारक है और इतनी सारी क्रियाएं हैं, तो कारक रूप दीपक अलंकार हो गया ये। चलें आगे। अब है माला दीपक। माला दीपकम आद्यम चेत यथोत्तर गुणावहम। कह रहे हैं कि माला दीपक वहां होता है यदि पूर्व को उत्तर के साथ जोड़ते चलें, ठीक है। यहां पर तो क्या है कि भाई एक ही के चारों तरफ सब घूम रहा है, ठीक है ना। तो कारक एक है, न परिणया नव वधु, नव परिणया वधु एक ही है, और इतने इतने सारे कार्य वो कर रही है, स्विद्यति कुणति वगैरह वगैरह, ठीक है ना। अब माला दीपक इसमें वहां बनेगा जहां पर एक दूसरे का कार्य बने, कारण बने। अच्छा, स्त्रियों वाला उदाहरण आज गलत साबित हो रहा है, क्यों? दुर्भाग्यपूर्ण है। अरे अब जो लिखा है वो हम कह रहे हैं, अब क्या करें इसमें, छोड़िए। अब जो लिखा है उसको न्याय देना पड़ेगा। चलें, कह रहे हैं कि पूर्वेण पूर्वेण वस्तुना, यानी पूर्व पूर्व वस्तु के द्वारा उत्तरम उत्तरम चेत उपक्रियते, उत्तरवर्ती को अगर उपकृत किया जाए, मदद किया जाए, सहायता की जाए, तो उसको उस स्थिति में माला दीपक अलंकार बनता है। ठीक है। संग्राम संग्राम आंगणम संग्रामांगणम आगतेन भवता चापे समारोपिते देव आकर्णय येन येन सहसा यद्यत् समासादितम। कह रहे हे देव, हे राजन, आप सुनिए कि जब आपने संग्राम भूमि में आकर के धनुष पर बाण चढ़ा दिया, तब जिन जिन लोगों लोगों ने जो जो पाया, उन उन चीजों को आप सुनिए, किसने क्या पाया, किसने क्या क्या पाया वो आप सुन लीजिए। आकर्ण यानी सुनिए। कह रहे हैं कि को दंडेन शराह, धनुष जो है बाण को पा गए, ठीक है। धनुष को दंडे ने धनुष जो है बाण पाए। शरई अरिशिरः, बाण किसको पाए? तो शत्रुओं के सिर को पाए, बाण शत्रुओं को सिर को पाए। फिर वो सिर किसको पाए? तो कहते हैं शिरः तेनापि भूमंडलम, है ना, और शिरः। अब उसके द्वारा वो जो सिर, तेन तेन यानी उस सिरसा, उस सिर के द्वारा क्या पाया गया? तो भूमंडल यानी पृथ्वी, यानी वो सारे, वो सिर जो है पृथ्वी पर गिर गए, यानी सिर के द्वारा पृथ्वी पाई गई, भूमंडल पाया गया। और तेन यानी तेन यानी तेन भूमंडलेन, उस भूमंडल के द्वारा क्या पाया गया? तो तुम आप पाए गए, उस भूमंडल के द्वारा आप पाए गए। और आपके द्वारा क्या पाई गई? भवता च कीर्ति अतुला। और आपके द्वारा क्या पाया गया? तो कह रहे हैं कि अतुलनीय कीर्ति पाई गई आपके द्वारा। और अतुलनीय कीर्ति के द्वारा क्या पाया गया? तो लोकत्रयम। ये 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 उदाहरण एक बार आ गया है एक जगह। तो इस तरह से आप देखिए कि माला दीपक में देखिए, आसादितम एक क्रिया है, ठीक है ना? इसके इर्द गिर्द घूमने वाले बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे कारक हैं, लेकिन ये सारे कारक जो है पूर्व पूर्व पूर्ववर्ती कारक परवर्ती कारक के उपकारी हैं, इसलिए माला दीपक अलंकार बनता है यहाँ, ठीक है। यही बात है। ये सभी जैसे बाण जो है धनुष को पाया, ठीक है, फिर हाँ बाण नहीं, धनुष बाण को पाया, बाण सिर पाया, सिर भूमंडल पाया, भूमंडल राजा पाया, राजा कीर्ति पाया, कीर्ति लोकत्रय, तीनों लोक पाए। ये बात है। चलें आगे। तुल्य योगिता, ये होता है ना, हाँ, तुल्य योगिता, ये तो हो गया। तुल्य योगिता नियता नाम सकृत धर्म सा पुनस्तुल्य योगिता। तो ये कौन सा है? सोलहवां अलंकार है। चलिए इकसठ में से सोलह निकाल देंगे तो पैंतालीस, पैंतालीस अलंकार बाकी रह जाएंगे। अभी तो कह रहे हैं कि नियत अर्थात या जो केवल प्रकृत या केवल अप्रकृत अर्थों का एक धर्म के साथ, सकृत धर्म, सकृत यानी एक, एक बार एक धर्म का, एक धर्म के साथ जब संबंध किया जाएगा तब वहां तुल्य योगिता अलंकार बनता है। या तो प्रकृत हो या फिर अप्रकृत हो, यानी या तो उपमेय हो या फिर उपमान हो, इनका अलग अलग होता है। अब ये देख लीजिए कैसे है। पांडुक्षामम वदनम हृदयम सरसम तवालसम च वपुः आवेदयति नितांतम क्षेत्रीय रोगम सखी हृदंतः।
पांडु क्षामम वदनम, पांडु यानी पीला और क्षाम यानी दुबला, सूखा यानी दुबला हुआ। तुम्हारा वदन यानी मुख, वदन यानी मुख। हृदयम सरसम, लेकिन सरस हृदय, प्रेमशील यानी प्रेम प्रेम से युक्त, राग युक्त हृदय और सरसम। तवालसम च बपु, और तुम्हारा यह आलसी शरीर, आलस्य युक्त शरीर, यह नितांत बिल्कुल किसी हृदय में रहे हुए क्षेत्रीय रोग की सूचना दे रहा है, कथन कर रहा है, बता रहा है। ठीक है, क्षेत्रीय रोग को। अब यहाँ पर विरह के कारण ये सब दशाएँ होती हैं। ठीक है, अब कह रहे हैं कि यहाँ विरह के अनुभाव रूप में मुख की पांडुता और क्षमता, हाँ उसी रस के समय में ये आया था, रस के समय में ही आया था ये। तो कह रहे हैं कि क्षमता है, हृदय की सरसता है, शरीर की अलसता है, ये सभी वर्ण्य प्रकृत अर्थ में है, उनके साथ आवेदित रूप एक क्रिया का संबंध है, इसलिए यह तुल्ययोगिता अलंकार है। दीपक अलंकार में यह प्रकृत और एक अप्रकृत अर्थ के साथ यह <clears throat> हाँ दीपक के साथ एक धर्म का संबंध होता है। तुल्य योगिता अलंकार में दोनों अर्थ या तो प्रकृत हों या फिर सभी अप्रकृत हों, यह आवश्यक होता है। यही दीपक से तुल्य योगिता अलंकार का भेद। आप जानते हैं प्रतिवस्तुपमा, दृष्टांत, दीपक, ये सारे एक जैसे लगने लगते हैं। ठीक है, सभी प्रकृत अर्थों के साथ एक धर्म के साथ संबंध होना, संबंध का यह एक उदाहरण है। अब सभी अप्रकृत अर्थों के साथ एक धर्म का संबंध बता करके ये दूसरा उदाहरण प्रस्तुत करेंगे। आगे चलते हैं। <clears throat> देखिए, इतने सारण का सारे कारण उन्होंने बता दिए। पांडुक्षामम वदनम, पीला और दुबला मुख चेहरा, रागयुक्त हृदय, आलसी शरीर, ये सभी निश्चित रूप से तुम्हारे किसी क्षेत्रीय रोग को जो कि हृदय के अंदर रहा हुआ है, हे सखी, ये बता रहे हैं, सूचित कर रहे हैं। तो यह जो है तुल्य योगिता अलंकार इसलिए है क्योंकि ये सामने तो नायिका है, सखी है, वही आ, आ, वही विभाव है, ठीक है। तो विभाव ये तो उसी के ऊपर किया गया है, उसी का वर्णन भी करना है, इसलिए ये प्रकृत है, यानी उपमेय है, ये उपमान नहीं है। तो उसी पर उसी पर अनेक धर्म, ये उसी पर एक धर्म का, अब एक धर्म क्या है, क्षेत्रीय रोगम आवेदयति, ठीक है, क्षेत्रीय रोग का कथन कर रहा है, यह एक धर्म है। और जो है उसके साथ जो है बहुत सारे चीज़ें, पांडुक्षाम वदन, सरस हृदय, अलस वपुः, ये सब सारे बहुत सारी चीज़ों को उसमें जोड़ दिया गया है, इसलिए यह तुल्य योगिता अलंकार बनता है। दीपक अलंकार से ये अलग है, उसको दीपक मत समझें, ना समझें। अब उप, उपमेय की तो उन्होंने बात कर दी, अब उपमा, उपमान का लें अगर अप्रकृत का, तो कह रहे हैं कुमुद कमल नील नीरजालिर ललित विलास जुशोर दिशोः पुरः का। अमृतम अमृत रश्मि अम्बुजन्म प्रतिहतम एक पदे तवाननस्य। नायक जो है नायिका से कह रहा है कि तुम्हारी सुंदर और हाव भाव से भरी हुई इन आँखों के सामने तव ललित विलास जुशोह दृशोह, सुंदर हाव भाव से युक्त तुम्हारी आँखों के पूरा यानी सामने का का यानी क्या है, कौन क्या है, तो कह रहे हैं कुमुद कमल नील नीरज अलिही, यानी कुमुदों की अली यानी अली यानी पंक्ति, कुमुदों की पंक्ति क्या है, कुछ नहीं। कमल की पंक्ति कुछ नहीं, नील नीरज यानी नील कमल की पंक्ति कुछ भी नहीं है तुम्हारी आँखों के सामने, कुछ भी नहीं है ये, ठीक है। <clears throat> कह रहे हैं कि तुम्हारे मुख के सामने तवाननस्य, तुम्हारे मुख के सामने अमृतम, अमृत रश्मि ही, अमृत और अमृत रश्मि यानी चंद्रमा, और अम्बुजन्म यानी कमल, ठीक है, ये एकदम मात खा जाते हैं। प्रतिहतम एक पद, एक पद यानी एक झटके में, एक झटके में खत्म हो जाते हैं, हार जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो है, अब आप देखिए यहाँ पर उपमानों का इन्होंने प्रयोग किया, उपमेय का प्रयोग नहीं किया, इसलिए अप्राकरणिक है। इसको अप्राकरणिक भी कहें और अप्रकृत भी कहें, एक ही बात है। यह देखिए, यहाँ नायिका की आँखों तथा मुख के सौंदर्य का वर्णन है, इसलिए पूर्वार्ध में नेत्र तथा उत्तरार्ध में मुख वर्ण्य होने से प्रकृत है। उनके उपमान रूप पूर्वार्ध में कुमुद, कमल, नीरजाली और उत्तरार्ध में अमृत, अमृत रश्मि, अंबुजन्म, ये सब अप्राकृत हैं, अप्राकृत हैं, अप्रकृत हैं। और पूर्वार्ध में उन सब अप्रकृत अर्थों के साथ का साथ का पद से यानी संबंध से अभिधान, अभिव्यंग्य, अधिक्षेप या निंदा रूप एक धर्म का संबंध पाया जाता है। इसी प्रकार उत्तरार्ध में कुमुद, कमल आदि सभी अप्रकृत अर्थों के साथ प्रतिहतत्व रूप एक धर्म का संबंध होने से ये दोनों ही तुल्य योग्यता के उदाहरण बनते हैं।
ठीक है? तो इस तरह से यह तुल्य योग्यता जो है, थोड़ा इन सब जो अलंकार हैं, इनके बहुत ही कम अंतर के साथ इन दोनों का भेद बनता है। बहुत ही कम अंतर है, बड़ी सूक्ष्म दृष्टि से आपको इनको समझना पड़ेगा और देखना पड़ेगा। ठीक है? तो ये तो वाचक पर भी जाता है कि वह उसको कितने सूक्ष्मता के साथ समझना चाहता है या समझे, और समझना ही चाहिए। जब ये बनाया गया है तो आप देख रहे हैं अंतर तो बता दिया जाता है, लेकिन जब हम काव्य पढ़ते हैं तो उसमें हमारे सामने भी कठिनाई तो रहती है, क्योंकि अर्थों की गहराई जब तक हमें हमें मालूम नहीं होगी तब तक इन अलंकारों के भेद को हम समझ नहीं पाएंगे। तुल्य योगिता और प्रतिवस्तु, दीपक अलंकार इत्यादि जो होते हैं, इन सब में बहुत थोड़ा अंतर है, तो आप उसकी सूक्ष्मता को समझे बिना इनके भेद को नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो अब हम आगे चलते हैं। उपमानात् यत् अन्यस्य व्यतिरेकः स एव सः। अब देखिए, अभी तक तो क्या होता था कि <clears throat> उपमान बड़ा होता है और उपमेय छोटा होता है, कम होता है। ठीक है, अभी तक ये होता है। व्यतिरेक अलंकार वहां होता है जहां इसका उल्टा हो जाए, यानी उपमेय को बड़ा सिद्ध कर दिया जाए और उपमान को छोटा सिद्ध किया जाए, अनुत्कृष्ट सिद्ध किया जाए या कहा जाए, बताया जाए, वहां व्यतिरेक अलंकार होता है। ठीक है, देखिए, अन्यस्य अन्योपमेयस्य, अन्यस्य यानी उपमेय का, अन्य यानी उपमेय का, व्यतिरेक यानी आधिक्य, व्यतिरेक यानी आधिक्य, आधिक्य इसलिए आया, व्यतिरेक का मतलब होता है उल्टा, लेकिन व्यतिरेक का मतलब आधिक्य नहीं होता है। आधिक्य इसलिए कि अभी तक तो हम यही समझ रहे थे कि उपमान अधिक होता है और उपमेय कम होता है। यहाँ पर व्यतिरेक का ये आधिक्य, व्यतिरेक का अर्थ आधिक्य इसलिए किया कि अभी तक जो अधिक था वो कम हो गया और जो कम था वो अधिक हो गया। ये इस अर्थ में यहाँ व्यतिरेक का अर्थ किया है आधिक्य। ठीक है, उपमान से जो व्यतिरेक है यानी अधिक है वह <clears throat> उपमेय जब होता है तो वहाँ वहाँ पर व्यतिरेक अलंकार बनता है। जहाँ पर उपमेय अधिक हो और उपमान कम हो वहाँ व्यतिरेक अलंकार होता है। यानी उपमान की अपेक्षा उपमेय अधिक दिखाया जाए वहाँ पर व्यतिरेक अलंकार बनता है। क्षीण क्षीणोपि शशि भूयो भूयोभिवर्धते सत्यम। विरम प्रसीद सुंदरी यौवनम अनिव यौवनम अनिवर्ति यातम तु। हे सुंदरी, तुम मान जाओ, खुश हो जाओ, मान जाओ, रुको, विरम, क्योंकि यौवनम अनिवर्ति यातम, एक बार यौवन चला जाए तो वापस नहीं आता है। जबकि जो शशि है, चंद्र है, वह क्षीण क्षीणोपि क्षीण होता जाता है। पूर्णिमा के बाद वो क्रमशः क्षीण होता है, अमावस्या के बाद पुनः बढ़ने लगता है। तो घटना बढ़ना तो उसका कार्य है, यौवन का कार्य घटना बढ़ना नहीं है। एक बार जब वो चला गया तो फिर चला ही जाता है हमेशा के लिए, वापस नहीं आता है। इसलिए तुम जो है मान जाओ और आ, मान जाओ और रुको, जाओ मत हे सुंदरी। तो अब यहाँ देखिए यौवन को, सुंदरी के यौवन को वहाँ पर उत्कृष्ट दिखाया जाता है इस रूप में कि वह एक बार जब चला गया तो फिर चला गया। चंद्रमा की तरह ऐसा नहीं है कि चला गया तो आ भी जाता है। चंद्रमा की शोभा या उसके जो लक्षण है या जो उसके जो कलाएं हैं, ये सब एक बार चले जाते हैं तो फिर वापस आते भी हैं, क्योंकि घटना घटते रहना और बढ़ते रहना ये इनका क्रम होता है। जवानी का यह क्रम नहीं होता है, एक बार चली गई जवानी तो चली गई। इसलिए तुम रुको, मान जाओ और मत जाओ, ये है। अब यहाँ देख लीजिए तो उपमेय जो है यौवन है और उपमान जो है शशि है, दोनों के गुणधर्म में अंतर है। ये उत्कृष्टता इसकी इस रूप में सिद्ध की जाती है कि वह एक बार चला गया तो चला गया, और उपमान जो है चंद्रमा वह कमतर है, कम है, क्योंकि वह तो क्षीण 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 होते होते कम होते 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 तो फिर एक समय एक सीमा के बाद फिर बढ़ने लगता है। तो परिवर्तनशीलता उसमें तो है, इसमें कोई परिवर्तनशीलता यहाँ वापस आने की नौबत ही नहीं है। इत्यादौ उपमानस्य उपमेयाद उपमेयाद आधिक्यम। इन इस उदाहरण में उपमान की अपेक्षा उपमेय का आधिक्य बताया गया है। इति केनचित उक्तम तद अयुक्तम। अत्र यौवन गता स्थैर्याधिक्यम ही विवक्षितम। यहाँ पर यौवन से संबंधित, यौवन में रहा हुआ जो स्थैर्य है वह आधिक्य है, यही कवि को कवि कहना चाहता है, कवि के द्वारा विवक्षित है, यही है। इसलिए ये जो है उत्कृष्ट है, अधिक दिखाया गया है उपमान को। ठीक है, कह रहे हैं कि इत्यादौ उपमानस्य उपमेयात इति केनचित उक्तम। अच्छा, किसी ने ये भी कहा था कि यहाँ पर भी व्यतिरेक अलंकार नहीं होना चाहिए, क्योंकि उपमान फिर भी यहाँ पर भी उपमान ही की अधिकता दिखाई पड़ती है। तो आचार्य ये कह रहे हैं कि नहीं, ये अयोग्य है, ये कहना ठीक नहीं है, क्योंकि कवि को तो विवक्षित ये है, कवि ये कहना चाहता है कि यौवन में रहा हुआ जो स्थैर्य है वह अधिक है, वही उत्कृष्ट है, इसीलिए यहाँ पर व्यतिरेक अलंकार बनेगा। जिन लोगों ने ये कहा कि इस उदाहरण में भी उपमान अधिक है और उपमेय कम है, ये बात गलत है, वो गलत है, उनका कहना गलत है। तो इस प्रकार से आज हम यहीं रुकेंगे, समय हो गया। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।